दोस्तों, आज के video में हम न्यायपालिका में एआई के उपयोग का एक तुलनात्मक विश्लेषण करेंगे और जानेंगे कि किन देशों ने न्याय प्रणाली में एआई टेक्नोलॉजी को अपनाया है। साथ ही हम जानेंगे कि भारत की न्याय प्रणाली में एआई को लेकर क्या चुनौतियां हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। United States ONF, America Compass, Correctional Offender Management Profiling for Alternative Solutions जैसे एआई संचालित उपकरण न्यायाधीशों की सहायता करते हैं। अमेरिकी अदालत प्रणाली आम जनता को अदालती प्रक्रियाओं और अन्य संबंधित विषयों के बारे में अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्नों के उत्तर देने के लिए चैटबॉट्स का उपयोग करती है। इससे अदालती कर्मचारियों का कार्यभार कम करने में मदद मिलती है और सभी के लिए सूचना की पहुंच बढ़ती है। चीन। चीन की स्मार्ट कोर्ट प्रणाली एआई तकनीक के साथ न्यायाधीशों की सहायता करती है, जो पिछले मामलों का विश्लेषण कर सकती है और लागू कानूनों और मिसालों का सुझाव दे सकती है। यह समान मामलों के आधार पर सजा की सिफारिश भी कर सकता है, जिससे न्यायाधीशों को सूचित निर्णय लेने और शीघ्र न्याय देने की अनुमति मिलती है। यूनाइटेड किंगडम। यूके के न्याय मंत्रालय ने 2020 में क्राउन अदालतों के लिए डिजिटल केस सिस्टम की शुरुआत की। यह वास्तविक समय में केस अपडेट और कागज के उपयोग को कम करने के लिए साक्ष्य को डिजिटल रूप से प्रस्तुत करने की अनुमति देता है। बार काउंसिल की एथिक्स कमेटी आपराधिक कानून बैरिस्टरों को ऑनलाइन पोर्टल तक पहुंचने के लिए दिशा निर्देश प्रदान करती है। अब बात करते हैं इस विषय में भारतीय परिप्रेक्ष्य की। वर्तमान में एआई को विनियमित करने के संबंध में भारत में कोई विशिष्ट कानून नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय एमआईटीवाई एआई से संबंधित रणनीतियों के लिए कार्यकारी एजेंसी है और उसने एआई के लिए नीतिगत ढांचा लाने के लिए समितियों का गठन किया है। नीति आयोग ने सात जिम्मेदार एआई सिद्धांतों का एक सेट विकसित किया है, जिसमें सुरक्षा और निर्भरता, समानता, समावेशिता और गैर भेदभाव, गोपनीयता और सुरक्षा, पारदर्शिता, जवाबदेही और सकारात्मक मानवीय मूल्यों की सुरक्षा और सुदृढ़ीकरण शामिल हैं। इसके अतिरिक्त डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण विधेयक मीटी द्वारा पेश किया गया है, हालांकि यह अभी भी औपचारिक अधिनियमन की प्रतीक्षा कर रहा है। यदि यह विधेयक कानून बन जाता है तो व्यक्तियों को निजी और सरकारी दोनों संस्थाओं द्वारा उनसे एकत्र किए गए डेटा के साथ साथ इसे संसाधित करने और संग्रहीत करने के लिए उपयोग किए जाने वाले तरीकों के बारे में पूछताछ करने की क्षमता होगी। ऐसे ही video के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।